जब आप कोई स्पोर्ट्स भाई खरीते हो देन सबसे पहले आप जो चीज़ देखते हो देट इस पावर और ओवेसली देखना भी चाहिए इसलिए आप एक स्पोर्ट्स भाई खरीत रहे हो अगर आप 200cc या फिर उससे ऊपर जाओगे देन यू हब मल्टिबल ओप्शन सफ बाइक लेकिन 150cc सेग्मेंट पर अब लिमिटेट हो जाते हो कुछ बाइक के साथ और मेरे हिसाब से 150cc सेग्मेंट पर वन एंड ओनली स्पोर्ट्स भाइक है और वन फाइफ ओवेसली यू है आर्सी वान ट्विटी फाइफ लेकिन उस पर पावर कम है अभी मेरे पास यामाहा है इसलिए मुझे केटियम नहीं पसंद ऐसा कुछ भी नहीं है मुझे सारे स्पोर्ट्स बाइक पसंद आते हैं स्पेशली ड्यूक 390 इस माई पर्सनल फेवरेट लेकिन आर्सी 125 में पावर कम है अभी अगर आपने नया नया बाइक चलाना सीख है देन आपके लिए बहुत पावर होगा लेकिन जैसे ही आप उस बाइक के साथ यूस्ट कितना टाइम लगता है वह दिखाने वाला हूँ प्लस फास्ट सेगेंड एंड थर्ड गयर चैलेंज करने वाला हूँ फॉर्ट फिफ्ट और यहां पर नहीं हो सकता है आप देख सकते हो मैं किस लोकेशन से हूँ चारों तरफ मतलब यह गाव एरिया है प्लस दोनों तरफ के घर है नेरो सा रोड है मैं कुछी दूनों बाद साउथ रेपर के तरफ जाने वाला हूँ एंड वहाँ पर हाइवे है बहुत अच्छा रोड है तब फॉर्थ फीफ्ट और शिक्स्ट के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा वहाँ पर देख लेना आज के इस वीडियो में 0- 60, 0-100, 1st, 2nd and 3rd gear challenge हम करने बाले हैं तो वल्कम एवर्यवन तो माइट चैनल मैंसरव शूबरा फ्राम त्रीपुरा एंड वाचिंग एजडियो मोटर राइडर लेस्ट सो पहले 1st, 2nd and 3rd gear का चेक कर लेते हैं मेरे घर के आसपास सर्फ यही एक प्लेस है जहां पर एक सीध का रोड़ है तो इस तर्फ जाएंगे 1st, 2nd and 3rd gear चेक करके फिर वापस आता है वक्त 0-60 and 0-100 भी चेक कर लेंगे सभी में हूं 1st gear पर एंड लेट्स चेक So it's 48 in 1st gear, now, देखते है 2nd gear पर 72, so 2nd gear पर है 72, now for 3rd gear 97, so third gear पर है 97, fourth gear क्या, यहाँ पर हम चक कर पाएंगे, देखते है fourth gear फिर भी, बहुत है कि नहीं, लेकि मुझे नहीं रखता होगा, त्योंकि यहाँ पर कोई highway नहीं है नहीं, यहाँ पर fourth gear नहीं हो सकता, यह काम करता हूँ, आगे से भाई को घुमा ले तो, फिर देखता हूँ, fourth gear दिखा पाता हूँ कि नहीं सो फिर से एक बर ट्राइ करते है, fourth gear के लिए, वैसे भी मैं सब साउथ के साइट पर जाओंगा, तब टॉप स्क्राइट का वीडियो बनाओंगा, फिर भी देखते है, fourth gear 116, फिर से ट्राइ करते है 116, 116 की बीश होता है, so, यह था first, second, third and fourth gear challenge, now, zero to 60 and zero to 100, अभी मैं तो आपको बता नहीं सकता है, zero to 60 and zero to 100 पे कितना लगेगा, घर जाके जब मैं एडिट करूंगा, तब पता चलेगा, so, screen के ऊपर लिखा हुआ, मिल जाएगा, Let's see, zero to 60 and zero to 100 of Yamaha, R on 5 V3, by the way, this is BS4 model, अगर आपके पास BS6 model होगा, then, एक या दो किलोमेटर के डिफरेंस हो साकता है, BS4 में पावर ज्यादा है, let's try it, All right, so, यह था R on 5 V3 का पावर टेस्ट, 1st gear, 2nd gear, 3rd gear, 4th gear and 0 to 60, 0 to 100, अगर आपको किसी और बाइक का ऐसा ही चाहिए, मतलब किसी और बाइक का घिया चाहिए, आफेर, आप चाहते हो कि मैं उसका टॉप स्पिट चेक करो, जरूर बताना, मैं कोशिश करोंगा, आप लोगों के लिए वो वीडियो बनाने की, और आरन फाइब टॉप स्पिट का वीडियो बहुत ही जल्द आएगा, जब मैं साउथ के तरफ जाओंगा, एक्चुली साउथ के तरफ मुझे जाना है ट्रेवलिंग के लिए, क्योंकि मेरा जो चैनल है, वो में ये ट्रेवल बेस्टी में बनाना चाहते हो, लेकिन अभी कुछ प्रॉब्लम से, जिस वज़े से मैं ट्रेवलिंग कर नहीं पा रहा हूँ, बहुत ही जल्द मेरा एक ट्रेवल सीरीज चुरू होगा, बहुत ही जल्द चुरू होगा, जड़ूट से देखना, तब तक के लिए, राइड हाट, राइड सेब, और बाइड बाइड